हलो दोस्तो कैसे हैं आप सब उम्मीद है कि आप सब अच्छे स्वस्थाव मस्त होंगे और आप सब की पढ़ाई बेतरी चले होगी आज के इस वीडियों हम पढ़ेंगे 1857 की करांती जिसे सिपाही बिद्रोवी कहा गया था तो 1857 की करांती के सभी important MCQ हम लेके आए हैं जो की हर इजाम में पूछा ही पूछा जाता है बार-बार पूछा जाता है अगर यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिए जीगा चलिए सुरुवात करते हैं आपे पहले प्रश्न से पहला प्रश्न है आपे दोस्तो 1857 का बिद्रो कहां से प्रारम हुआ था मेरड से अगला प्रश्न है 1857 के बिद्रो का तातकालिक करण क्या था तातकालिक करण ये था दोस्तो चर्बी वाले करतूसों का प्रयोग आरम करना ये तातकालिक करण था अगला प्रस्ण देखते हैं यापे दोस्तों वह पहला भारती सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कार्तूस का प्रियोग करने से मना कर दिया था मंगल पांडे अगला प्रस्ण है दोस्तों मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 इसवी में विद्रोह का सुत्रपात किया था वो किस इनफेक्टरी से सम्मंदित था 34 इनफेक्टरी से सम्मंदित थे अगला प्रस्ण देखते हैं यापे दोस्तों बेगाम हजरत महल ने 1857 के विद्रोह का नेत्रित्व निम्लिखित में से किस सहर से किया था लखनाव से लखनाव से बेगाम हजरत महल ने 1857 के विद्रोह का नेत्रित्व किया था अगला प्रस्ण है दोस्तों वर्स 1857 के बिद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनर्रल कौन था लाड कैनिंग था ये विरी इंप्वार्टेंट है दोस्तो अगला प्रस्थ देखते हैं आपे सात्मा प्रस्थ है वर्स 1857 के बिद्रोह के निम्न नेताओं में से किस ने सबसे पहला अपना बलदान दिया था मंगल पांडे इसका राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस्थ दोस्तो अठारह सो सतावन के बिद्रोह में कानपूर में सैनिको का नेत्रुत किस ने किया था कानपूर से किस ने किया था नेत्रुत तात्या टोपे ने किया था अगला प्रशन देखते हैं अपने दोस्तों अगला प्रशन दोस्तों रानील लच्मी बई का मूल नाम था अगला प्रशन देखते हैं भारत के सिछित मध्यम वर्ग ने क्या किया था 1857 की करांती में ततष्ठ रहे थे अगला प्रस देखते हैं आपे दोस्तों 12 निमलिखित कथनों पर विचार कीजिए तो इसमें हम कथन पढ़ते हैं देखते हैं कौन सा सही है यह आपसे पूछ रहा है कौन सा कथन सही है कौन सा नहीं पहला है मंगल पांडे बैरेकपूर इस्थित 34 नेट्व इंफैंट्री का एक सिपाई था यह सही है वह पहला भारती सिपाई था जिसने एंफिल्ड रैफल जिसमें चर्बी लगे कार्तूस का प्रयोग होता था का प्रयोग करने से इनकार कर यह था यहीं है इत्र होजेंट मेजर हुजियसन की गोली मारकर टथा लेफ्टिनन भू की तलवार थाघ्या कर दी थी यहीं Lagun दिखते हैं आपे अगला है विद्रो के आरोप में मंगल पांडे को आठ अपरेल 1857 को फासी की सजादी गई थी ये भी सही है चारो आपसन इसमें सही है एक दो तीन चार चारो आपसन सही है अगला प्रसंद देखते हैं आपे दोस्तों 1857 की करांती की समें ब्रिटेन का प्रधार मंत्री कौन था लाड़ पांश्टन्स जो है उसमें ब्रिटेन का प्रधार मंत्री था अगला प्रस देखते हैं आपे दोस्तों समेलित कीजिए इधर दिया है बिद्रो का छेतर दिया है और इधर बिद्रो का नेता दिया है तो चली देखते हैं मेरर से बिद्रो जो है किस नेता ने किया था मेरर से मेरर से जो है कदम सिंग ने किया था दिल्ली से बहादूर साह दूती ने किया था हरियाड़ा से राव समराज के विरुद्ध पंजाब में किसने ससस्त्र विद्रोह किया था नामधारी सिखों ने अगला प्रशन दोस्तों बिहार में 1857 की क्रांती के नेता कूर सिंग का देहांद कब हुआ था नौ मई 1858 में अगला प्रशन देखते हैं अब दोस्तों किस प्रक्ष्यात भारतिय इतिहासकार ने 1857 इस भी की क्रांती को नहीं माना आर्सी मजुमदार ने 1857 की क्रांती को नहीं माना था अगला प्रस देखते हैं दोस्तों निमलिखित में से कौन सा आयोग 1857 का बिद्रोह दमन के बाद भारती फोज के नव संगटन से सम्मंदित था हंटर आयोग अगला देखते हैं प्रस दोस्तों 1857 के बिद्रोह को किस उर्दू कवी ने देखा था मिर्जा गालिब ने अगला प्रस दोस्तों निमलिखित में से कौन 1857 के बिद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कटर दुसमन था अंग्रेजों का सबसे कटर दुसमन मौलवी अहमदुल्ला साथ है अगला प्रस दोस्तों जगदीशपूर के राजा कौन थे जगदीशपूर के राजा कुवर सिंग थे अगला प्रस देखते हैं दोस्तों 1857 के बिद्रोह का नित्यत बिहार में किस ने किया था कुवर सिंग बिहार से कुवर सिंग ने किया था अगला प्रस देखते हैं दोस्तों 1857 का बिद्रोह मुखित है किस कारण से असफल रहा था इसका राइट एंसर हो जाएगा दोस्तों किसी समानी योजना और केंद्री संगटन में कमी अगला प्रश्ण है यहाँ पर दोस्तों निम्लिखित में से किसने अठारसो सतावन के बिद्रों को एक सड्यंद्र की संग्या दिया था जेम से आउटरम और डवलू टेलर ने अगला प्रश्ण है दोस्तों निम्लिखित वर्गों में से किसने अठारसो सतावन के बिद्रों में भाग नहीं लिया था साहुकार भाग नहीं लिये थे और जमीदार भाग नहीं लिये थे अगला प्रस देखते हैं दोस्तो 1857 में किसने इलहाबाद को आपात कालीन मुख्याले बनाया था लाड कैनिंग जो है इलहाबाद को आपात कालीन मुख्याले बनाया था अगला प्रस देखते हैं दोस्तों यहाँ पे गड़गरी बिद्रोह 1844 का केंदर क्या था? कोलहपूर अगला प्रशन दोस्तो 1857 के बरेली बिद्रोह का नेता कौन था? बरेली से जो है कौन नेता लड़े थे? खान बहादूर लड़े थे अगला प्रशन देखते हैं दोस्तो आजादी की पहली लड़ाई निलिखित में से किस ने 1857 में अंग्रेजों से संग्रह किया था सहादत खान ने अंग्रेजों से संग्रह किया था 1857 में अगला प्रशन है दोस्तों यहाँ पे भारत के प्रथम स्वतंतता संग्राम का मुख्य तातकालिक करड़ क्या था अंग्रेजों का धर्म में हस्तस छेप का संदे है ये मुख्य करड़ था अगला प्रसंद देखते हैं आपे दोस्तों 1857 में भारत में हुए विद्रो के एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था तात्या टोपे का मूल नाम नाना साहर था अगला प्रस्ण देखते हैं दोस्तों 33 नंबर प्रस्ण है हमारा इन कथनों पर विचार कीजिए इन कथनों पर विचार कीजिए तो इसमें पूछ रहा है कौन सा कथन सही है कौन सा कलत है 1857 की करांती की सुरुआत एक सैन बिद्रोह के रूप में हुई थी सही है ये दूसरा है कालांतर में इसका सरूप बदल कर ब्रिटी सत्ता के बिरुध एक जन ब्यापी बिद्रोह के रूप में हुग गया जिसे भारत का पहला सोतंता संग्राम कहा गया दोनों कथन इसमें सही हैं तो इसका एक और दो दोनों सही हो जाएगा अगला प्रस देखते हैं दोस्तों किस इतिहास कार ने लिखा है कि तथा कथित पर्थम राष्टी सतंतरा आंदोलन न तो पर्थम नहीं राष्टी और नहीं सतंतरा संग्राम था आरसी मजुमदार ने ये कहा कि पर्थम राष्टी सतंतरा संग्राम न तो पर्थम नहीं राष्टी और नहीं सतंतरा संग्राम थ अगला प्रश्ण है दोस्तों मेरट में विद्रो प्रारम हुआ था कब हुआ था दस मई 1857 को अगला प्रश्ण देखते हैं दोस्तों यहां पे 1857 के समसमाई की समकालिक इतिहासकार कौन थे मुंसित जीवनलाल ये थे दुरगादास ये भी थे मुईद्दीन ये भी थे सयद अहमद खाद ये भी थे चारो थे इसमें तो एक दो तीन चार चारो इसमें राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस देखते हैं दोस्तों यहां पे वारस 1857 के विद्रो के संदर में निलिखित में से किसने उसके मित्र को धोका दिया तथा जिसे अंगरेजित वारा बंदी बनाकर मार दिया गया तात्या टोपे को अगला प्रस देखते हैं दोस्तों निम्ण में से कौन सा एक छेत्र 1857 के विद्रो से प्रभावित नहीं था चितोड जासी था जगदिशपूर था लखनव था लेखिन चितोड नहीं था अगला प्रस्थ देखते हैं दोस्तों यहाँ पर कथन वाला दिया है स्वाल कथन है प्रारम्विक राष्टी अंदोलन की आधार भूत कमजोरी उसका सीमित सामाजिक आधार था कारण हमें से कह रहा है यह इसमें सम्मिलित होने वाले सामाजिक समूहों के संक्रिड होते होने के लिए लड़ता था तो इसका राइट अंसर हो जाएगा ए सही है परन्तु आर गलत है चले सामा प्रस्थ देखते हैं दोस्तों यहाँ पर इस मिसाल में हम मुसल्मानों को हिंदूों से भिड़ा नहीं पाए निलिखित में से कौन सी एक घटना से एचेसीन के सम्मन्द में यह कथन है 1857 का विपले या विद्रोह अगला प्रस्थ दोस्तों यहाँ पर सुमेलित कीजिए इधर दिया हुआ है छेत्र और इधर दिया है नेत्रित्व तो ग्वालियर एवं कालपी से ताट्ट्या टोपे और इलहाबाद वा बनारस से जो लियाकत अली समन्दी थे फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला समन्दी थे और जगदीशपूर से कुवर सिंग समन्दी थे अगला प्रस्थ देखते हैं दोस्तों यहाँ पर मेरट के बिद्रोही सैनिको ने किस तारीक को दिल्ली पहुच कर दिल्ली पर अधिकार कर लिया और मुगल समराठ बहादूर साधुती को भारत का समराठ भोशित कर दिया बारा मई 1857 को अगला प्रस्थ देखते हैं पर दोस्तों सुमेलित कीजिए इधर दिया हूए छेत्र और इधर दिया हूए नेत्रित्व तो जहासी से किसने नित्रित किया था जहासी से लच्वी भाई ने, फतेपूर से कौन नित्रित किया था अजीमुल्ला, मतुरा से देवी सिंग, संभलपूर से सुरेंदर साई अगला प्रस देखते हैं आपे दोस्तों 1857 के बिद्रो के दवरान दिल्ली में बिद्रो का सैन नेत्रित किसने किया था, दिल्ली से किसने किया था, बक्त खाने किया था अगला प्रस्ट देखते हैं दोस्तों यहाँ पे सुमेलित कीजी इधर दिया हुआ है विद्रो का स्थान और इधर दिया हुआ है दमन करने वाला ब्रिटीस अधिकारी अगला प्रस्ट देखते हैं यहाँ पे दोस्तों बिहार के जगदीशपूर में विद्रो के दमन का स्रेय किस ब्रिटीस अधिकारी को है टेलर वा विन्सेट आयर को अगला प्रस्ट यहाँ पे दोस्तों अठार सो सतावन के विद्रो के करम में दिल्ली विद्रो के दमन करने में किस ब्रिटीस सैन अधिकारी की मृत्ति हो गई थी निकलसन अगला प्रस्ण दोस्तों किसी अस्थान पर हुए बिद्रो के दमन के दोरान ब्रिटिस सेन अधिकारी हैवलसन की मौत हो गई थी लखनव में अगला प्रस्ण देखते हैं आपे तोस्तों अगला प्रस्ण है सबसे पहले किसने अठार esta ड्रो के बिद्रो के तुरंट बाद इसे एक राष्टी बिद्रो के संग्या गेता बेंजामिन डिजरायली अगला प्रस्ण देखते हैं दोस्तों इधर दिया हुए सुमिलित करना है इधर बिचारक है इधर 1857 की करांती के सरूप संबन्ध में ब्यक्ति बिचारक है तो सैनिक बिद्रो किस ने कहा था सर जॉन लॉरंस ने कहा था राश्टी बिद्रो बेंजामीन डिजरा यली ने कहा था अंग्रेजों के बिरिध मुस्लिम एक्ता हिंदू सड्यंत किस ने कहा था टेलर आउट्रम ने कहा था सामान्ती बिद्रो जवाहलाल नहरू ने कहा था अगला प्रस देखते हैं यहाँ पे दोस्तो अगला प्रस देखते हैं यहाँ पे निलिखित में से किस ने 1857 के बिद्रो को प्रथम भारतिय स्वतंता युद्ध की संग्या दिया था बिडि सावर करने अगला प्रस दोस्तो किसके मत में 1857 की करन्ती आरंब में सैनिक बिद्रो था जो बाद में राश्टी बिद्रो में बदल गया एस एन सैन इसका राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस दोस्तो यहाँ पे 보시면 1857 के संदर्म में किस ने कहा British सासान को उखाळ फेकने के लिए भारती जन्ता की करन्ति कार्ल मार्कस ने कहा था प्रस्स देखते हैं अब दोस्तों इधर दिया हुआ है पुस्तक और इधर दिया हुआ है इनके लेखक इधर ने दिखा है चीज़ा ने लिखा है को चली यहाँ पर देखते हैं क्वीडिपेंडेंस ये कार्ल乐 मांक से ने लिखा है दौ प्रसम्हार यांपर दोस्तो है। दफ फर्ष्ट वार अफ इंडिपेंडेंस वीडी सावरकन लिखा है अठारसो सतावन S.N. Sen ने लिखा है अगला प्रस्ण देखते हैं आपे दोस्तों अगला प्रस्ण है जातिय आधार पर अठारसो सतावन के बिद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करने वाले कौन थे अंग्रेजों का सहयोग करने वाले कौन थे शिख थे गोरखा थे और पठान तीनों थे अगला प्रस्ण देखते हैं आपे दोस्तों अगला प्रस्ण है दोस्तों यहाँ पर अंग्रेजी सरकार अठारसो सतावन की क्रांती गदमन करने में सफल रही तथा अधिकतर नेता बिद्रो के समयन ही सहीध हो गये थे निलिख्यत में से किस नेता को बाद में फासी की सजा दी गई थे तात्या टोपे को बाद में सज फासी की सजा दी गई थी अगला देखते हैं प्रश्ण किसे 1857 के बिद्रो की सबसे कमजोर कड़ी के रूप में देखा जाता था बहादूर सा जफर को अगला प्रश्ण दोस्तो 1857 के बिद्रो की असफलता के बाद मुगल बार्शा बहादूर सादूती को कहां वह किस ने गिरफतार किया था हुमायू की कबर के पास लेटिनेन हर्सन ने गिरफतार किया था अगला प्रश्ण देखते हैं प्रश्ण तो 1857 के बिद्रों की असवलता के बाद बहादूर सादूती को कहा निर्वासित कर दिया गया था रंगून अगला प्रश्न है वह कौन सा ब्रिटीस सेनापती था जिसकी 1857 के बिद्रों को दबाने में महत्पूर भूंकत थी अगला प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों निमलिखित में से वह अस्थान कौन सा है जो 1857 के बिद्रों से अच्छूता रहा मद्रास अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर किसकी बीरिता से प्रभावित होकर ब्रिटीस सैन अधिकारी ही रोज ने कहा भारती क्रांतिकारीयों में यह अकेली मर्द है लच्छमी भाई अगला प्रश्ण है दोस्तो 1857 की क्रांती का चिन क्या निश्चित किया गया था कमलव चपाती कमलव चपाती जो है यह चिन निश्चित किया गया था अगला प्रश्ण देखते हैं यहाँ पर दोस्तो अगला प्रशन यहां पर दोस्तो निलिखित में से किस पर कुछ इतिहास कारों ने अगला प्रशन देखते हैं दोस्तो यहां पर यहां पर हमें सुमिलित करना है इधर दिया है अप दस्त सासकों के अंदोलन और इधर दिया है वर्स तो पहला है यहां पर उडिशा का पाइक बिद्रो जो है अठारों चारों च्हम हुआ था त्रावण कोर के दिवान वेलू पंथी का बिद्रो का हुआ था अठारों सो आठ और नम हुआ था मैसूर के सासक के विद्रो के टूर चेनम्मा का विद्रो 1824 और 39 के बीच हुआ था गंजाम के जमिंदार धननजे भामा का भाजा का विद्रो का हुआ था 1835 हुआ था अगला प्रस्ण यहां पर देखते हैं दोस्तो 68 नमबर यहां पर क्यूक्शन है इधर सुमिलित हमें करना है तो इसमें रामोसी विद्रो जो है 1822 और पची सो चब्विस में हुआ था गडगरी विद्रो जो है 1844 मुँव था सावन्त वाड़ी विद्रो जो है 1844 मुँव था अगला प्रस्ण दोखते हैं यापे दोस्तो अगला प्रस्ण है 79 महरानी विक्टोरिया ने भारती प्रसासन को ब्रिटीस ताज के नियंतर में लेने की घोशड़ा कब की थी एक नौमबर 1858 को अगला प्रस्ण है दोस्तो 1857 के विद्रो के बाद ब्रिटीस सरकार ने सीपाहियों का इन प्रांतों से चैन किया गोर्खा, सीख, एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से अगला प्रस्ण है यहाँ पर दोस्तो निल्विखित में से किस ब्रिटीस अधिकारी ने लखनव में अपना जीवन खोया था इसका राइट एंसर हो जाएगा जन्रल नील, मेजर जन्रल हैवलोक, सर हेनरी लॉरेंस अगला प्रस्ण है दोस्तों यहाँ पर आधुनिक इतिहासकार जिसने 1857 के बिद्रो को स्वतंदता की पहली लड़ाई कहा था वो कौन थे? वीडी सावर करते अगला प्रस्ण है यहाँ पर देखते हैं दोस्तो 1857 के बिद्रो के बिशे में नेलिखित कसनों में से कौन सा सही नहीं है इसमें पहला वाला सही नहीं है इस बिद्रो का हर जगह सिच्छित अभिजन भारतियों द्वारा पूरे हिर्दे से समर्थन किया गया था यही जो है कथन गलत हैं अगला देखते हैं दोस्तों यहाँ पर अगला प्रस्ण है यहाँ पर भारतिय सोतंतता आंदोलन का सरकारी इतिहास कार कौन था अगला प्रस्ण है दोस्तों मंगल पांडे कहां के विद्रो से जुड़े हुए थे मंगल पांडे बैरकपूर के विपलव से जुड़े हुए थे या विद्रो से जुड़े हुए थे अगला प्रश्ण दोस्तो 76 नमबर है निमलिखित में से कौन इलहाबाद में 1857 के संग्राम का नेता था मौलवी लियाकत अली मौलवी लियाकत अली जो है इलहाबाद में 1857 के संग्राम के नेता थे वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक, सेर और सस्क्राइब पना न भूलेगा धन्यवाद